आपका तावून कहां लग रहा है? जो डोनेशन आप आई प्लस टीवी को दे रहे हैं, उसका इस्तेमाल कैसे होता है? और उम्मत को इसका फाइदा कैसे मिल रहा है? और एक इसलामिक टीवी चैनल कैसे चलता है? आईए देखते हैं, Behind the Scenes. जो वीडियो हम आई प्लस टीवी पर देखते हैं, वो कैसे बनती है? Complete Process Planning to Broadcast आई प्लस टीवी ओफिस साकिना का मुंबई में मुझूद है. इसमें 35 लोगों की टीम काम करती है. अफिस में कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं, Production, Shooting, Editing, Graphics, Promo, Broadcast, Publicity, Islamic Helpline, Accounts और Guest Room भी है. प्लैनिंग की स्टार्टिंग होती है Conference Room से, ये चेर्मैन, जैद पटेल का कैबिन भी है. यहां प्रोग्रामिंग की मीटिंग्स होती हैं, इसमें आई प्लस टीवी के तमाम जिमेदारान के मश्वरे से आने वाले वक्त के लिए प्रोग्राम्स, डिसाइड और डिजाइन किये जाते हैं. अब शुरुआत होती है एक बड़े जदो जहद की छोटी टीम और बड़ा काम. ये हैं शेख शाह फाहद, जो आई प्लस टीवी के लिए शेडूलिंग और इस्लामिक चेक भी करते हैं. सबसे पहले प्रोग्राम के मताबिक आलिम को सेलेक्ट किया जाता है और फिर शूटिंग के लिए उनकी डेट फिक्स होती है. फिर काम स्टार्ट होता है सेट डिजाइनिंग का और कारपेंटरिंग वॉक का, सेट को हकी की शकल देने का और फिर पेंटिंग, शूटिंग की डेट से एक दिन पहले ही सेट रेडी हो जाता है. नेक्स स्टेप है लाइटिंग का. उस्मान खान आई प्लस टीवी के डी ओपी और कैमरा मैन है और ये है इनकी टीम, जो लाइट, कैमरा, साउंड के साथ साथ आफिस के कई और चीजें भी संभालती है अंडर दा सुपर विजन आफ प्रडेक्शन मैनेजर खालिद खान. इस वक्त आप मौजूद हैं स्टूडियो वन में, यहाँ पर आउडियन्स प्रग्राम का भी इंतजाम है. इसके साथ साथ एक और स्टूडियो है स्टूडियो टू, जिसमें शॉर्ट क्लिप्स शूट की जाती हैं. अब हम जल्द देखेंगे शूटिंग का प्रॉसेस. एक एहम बात, अल्हम्द लिल्ह, हिंदुस्तान के तकरीबं सौ से ज्यादा उल्माओं ने, प्रॉण और हदीस की रोशनी में आई प्लस टीवी पर सैक्णो प्रोग्राम्स रिकॉर्ड किये हैं. प्रोग्राम के मताबिक शूटिंग की जाती है. यहां से ये बेश प्रॉडिंग की फुटेज सिक्यूर करने के लिए सेफ स्टोरिज रूम में पहुंचाई जाती है. यहां पर वीडियो को तीन जगह पर सेव किया जाता है. हार्डिस, नैस, फिर एल्टियो में. इस डिपार्टमेंट में तीन शिफ्ट में काम होता है. इस वक्त पर मौझूद हैं शाहिद और नसीम. अलहम्दुलिल्लाः ये लोग भी मुख्तलिफ काम करते हैं. ये सेम टीम ब्राडकास्ट भी सम्हालती है. गाइडलाइन के मुताबिक कौन सा प्रोग्राम कब चलाना है? इसका भी पूरा खयाल रखती है. साथ ही कौन सी फुटेज, कौन से एडिटर को एडिट के लिए देनी है? ये सब काम भी ये टीम ही करती है. अब यहां से वीडियो सेब करने के बाद एडिटर को सेंड की जाती है. ये है आई प्लस टीवी का एडिटिंग और ग्रैफिक डिपार्टमेंट, जिसके होडी हैं, इमरान शेख और ये है इनकी टीम. शुरुवात होती है एडिटिंग की, जिसका प्रोसेस काफी लंबा है. लाइन अप, शॉर्ट सौर्टिंग, फंबल एडिट, आडियो क्लीनिंग, कलर करेक्शन, ग्रैफिक इंसर्ट, ये सब काम करने के बाद, एडिटर इसलामिक चेक के लिए वीडियो को फावर्ट करते हैं, ये हैं शेख हाशिम, जिनके अंडर में शेख अब्दुलबारी और शेख शाह फहद हैं, ये तीनों हर वीडियो में बया की गई आयतों और हदीसों का रिफरेंस देते हैं, और स ये हैं सुजाओ दिन मीर, जो वीडियो के हर शॉट का प्रॉपर क्वालिटी चेक करते हैं, क्वालिटी चेक के बाद, ये वीडियो दुबारा एडिटर के पास पहुचती है, जो जरूरत के मताबिक उसमें करेक्शन करते हैं, अब वीडियो आती है डाईरिक्टर की किया जाता है हार्डिस्क नैस और एल्टियो में अब एक वीडियो तैशुदा वक्त पर सेटेलाइट और सोशल मीडिया के जरीए पूरी दुनिया में हक्ती दावत को आम करने के लिए नश्र की जाती है अब आपको तसली हो गई होगी कि आप जो तावून दे रहे हैं आई प्लस टीवी को उसका इस्तेमाल कारे खैर में हो रहा है ये आपके लिए सदका जारिया है ये वीडियो चलती रहेंगी और आपको उसका अज्र मिलता रहेगा इन्शाल्ला इसलिए ज्यादा से ज्यादा आई प्लस टीवी को तावून करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जजाक अल्लाहु खैर सपोर्ट आई प्लस टीवी आप अपनी जकात और डोनेशन की रक्म इस साल भी आई प्लस टीवी को जरूर दें और इस नेक काम में हमारा साथ देने का अज्र पाएं जकात और डोनेशन देने के लिए 9588888826 पर कॉल करें या ओनलाइन ट्रांसफर करें